दोस्तों ctet december 2024 का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ 17 सितंबर को आपने देखा होगा, तो उसमें जो है लास्ट डेट आपकी जो दी गई है फॉर्म फिलअप करने की जो लास्ट डेट है वो आपकी है 16 अक्टूबर तक। एग्जाम डेट जो है दोस्तों उसमें दिया गया था 1 दिसंबर को, तो इसमें बदलाव कर दिया गया है। अब आपका जो ctet का एग्जाम है वो 1 दिसंबर को नहीं होगा। सीबीएसई की तरफ से जो नोटिस जारी हुई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे, तो इसके बारे में हम लोग पूरी जानकारी लेंगे। अब आपका एग्जाम क्या होगा, क्या बदलाव किए गए हैं, सब कुछ डिटेल में, तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए। दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट ctet से रिलेटेड या किसी भी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड आपको मिलती रहे। यहाँ पे आप जो डेट है वो भी देख सकते हैं, 20/9/2024 कल की डेट में जारी हुआ है। पब्लिक नोटिस देख पा रहे होंगे। This is in continuation to this office letter number जो आपका दिया गया है, ये आपका लेटर नंबर दिया गया है, date 13/9/2024, wherein it is it was notified that the twenty edition of CTET is scheduled on 1st December 2024 in 136 cities all over the country. Now due to administrative reasons the CTET is rescheduled on 15 December 2024. आपका जो एग्ज़ाम था दोस्तों फर्स्ट दिसंबर को होने वाला था, जो डेट दी गई थी 136 सिटी में आपका ये एग्ज़ाम होना होने वाला था, बट इसको चेंज कर दिया गया है और ये जो एग्ज़ाम आपका है वो अब 15 दिसंबर 2024 को होगा, संडे का दिन है, यहाँ पे देख सकते हैं। In case number of candidate is more in any city the exam may also be conducted on 14 December 2024। इसमें यह भी दिया गया है कि अब अगर जो है अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होती है आवेदन के बाद तो जो है ये एग्ज़ाम दो दिन कंडक्ट होगा, यानी 14 दिसंबर को भी होगा और 15 दिसंबर को होगा। अभी फ़िलहाल जो है 15 दिसंबर को ही है। अगर आवेदन तक जैसा कि जो लास्ट डेट है इसकी 16 अक्टूबर तक, उसके बाद ये चीज़ें कंफर्म होंगी। अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज़्यादा होंगे तब जो है ये 14 को भी एग्जाम करवाएंगे। The online application process is already started from 17/9/2024। The last date for submitting online applications is 16 October 2024. The rest guidelines will remain same as mentioned in information bulletin. यहाँ पे आप लोग हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, इसे समझ सकते हैं जो लोग इंग्लिश में नहीं समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं सार्वजनिक सार्वजनिक नोटिस, इस कार्यालय के पत्र संख्या सीबीएसई ctet december, ये आपका नंबर वगैरह दिया गया है। 13 सितंबर 2024 के माध्यम से यह अधिसूचित किया जाता है कि ctet परीक्षा का बीसवां संस्करण दिनांक 1 दिसंबर 2024 को पूरे देश के 136 शहरों में निर्धारित किया गया है। अब प्रशासनिक कारणों से ctet परीक्षा 15 दिसंबर 2024 को आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। यदि कुछ शहरों में अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होती है तो परीक्षा 14 दिसंबर 2024 को भी आयोजित की जा सकती है। वहीं ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया दिनांक 17/9/2024 से आरंभ हो चुकी है। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि दोस्तों 16 अक्टूबर 2024, जो टाइम दी गई है ग्यारह बज के उनसठ मिनट यानी पीएम पर, शेष दिशा निर्देश सूचना बुलेटिन के अनुसार यथावत रहेगी। तो ये आप पब्लिक नोटिस जो उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर है उसको आपने देख लिया। आज की जो न्यूज़ है ये भी देख सकते हैं। अब 15 दिसंबर को होगी ctet। पटना देश भर के 136 शहरों में आगामी 1 दिसंबर को होने वाली ctet प्रशासनिक कारणों से अब 15 दिसंबर को होगी।
इस बाबत केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने शुक्रवार को सार्वजनिक नोटिस जारी की। इसके मुताबिक यदि कुछ शहरों में अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होती है तो परीक्षा 14 सितंबर को भी आयोजित की जा सकती है। इसमें बैठने के लिए 17 सितंबर से ही ऑनलाइन आवेदन दिए जा रहे हैं। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 16 अक्टूबर तक है। वहीं एक और न्यूज़ जो कटिंग है आप देख सकते हैं, ctet december की तिथि में किया गया बदलाव। सीबीएसई ने प्रशासनिक कारणों से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा ctet के 20वें संस्करण की परीक्षा तिथियों में बदलाव किया है। पहले जारी कार्यक्रम के अनुसार ctet december सत्र के लिए परीक्षा 1 दिसंबर को होनी थी, लेकिन आधिकारिक सूचना के अनुसार ctet december परीक्षा अब 15 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। आधिकारिक सूचना में कहा गया है कि यदि किसी शहर में उम्मीदवारों की संख्या अधिक है तो परीक्षा 14 सितंबर को भी आयोजित की जा सकती है। वहीं परीक्षा के लिए 16 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इस बार भी परीक्षा ऑफलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। उम्मीदवार वेबसाइट ctet dot N I C dot in के माध्यम से ctet december के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड ने जुलाई सत्र के बाद दिसंबर सत्र के लिए परीक्षा केंद्रों की संख्या घटाकर 132 कर दी है, जिसमें एक सौ चौरासी शहर थे। परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जाएगी। दो पालियों में आपकी आयोजित की जाएगी, जिसमें से फर्स्ट शिफ्ट में आपका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका पेपर सेकंड होगा, ठीक है। और सेकंड शिफ्ट का यानी इवनिंग का जो आपका टाइम है उसमें आपका पेपर फर्स्ट होगा। इसको लेकर के इस बार जो जुलाई में आपका एग्ज़ाम हुआ था ctet का, जिस जिन अभ्यर्थियों ने फर्स्ट अटैम्प्ट था, फर्स्ट अटैम्प्ट दिया है, उनको जो है यहाँ पे कन्फ्यूज़न हो गया था। सबके मन में यही था, उन्होंने अपने एडमिट कार्ड पर भी नहीं ध्यान दिया कि हम पेपर फर्स्ट है तो वो मॉर्निंग में यानी फर्स्ट शिफ्ट में होगा और पेपर सेकेंड जो है वो इवनिंग शिफ्ट में होगा। बट ऐसा नहीं है, पिछली बार से ही चेंज हो चुका है। दो बार इससे पहले भी जो एग्जाम हुआ था उसमें भी चेंज था, तो ये दो बार से चेंज किया गया है। यानी पहले ये होता था कि आपका फर्स्ट शिफ्ट में फर्स्ट पेपर होता था, सेकंड शिफ्ट में आपका सेकंड पेपर होता था, बट इसमें बदलाव किया गया है और अब आपका जो है फर्स्ट शिफ्ट में सेकंड पेपर होगा और सेकंड शिफ्ट में आपका फर्स्ट पेपर होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी दोस्तों इसको लेकर के जो फॉर्म आपका स्टार्ट हुआ है ना सत्रह सितंबर से और सोलह अक्टूबर तक इसकी लास्ट डेट है। इसमें आपको बहुत ध्यान देना है। अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें एक एक चीज़ का ध्यान देना है। किस तरह फॉर्म को फिलअप करना है उसके बारे में मैंने पूरा डिटेल एक वीडियो के माध्यम से बताया है, क्या क्या सावधानी बरतनी है। अगर आप पेपर फर्स्ट अप्लाई कर रहे हैं या फिर पेपर सेकंड अप्लाई कर रहे हैं या फिर दोनों कर रहे हैं, उनके लिए भी है जो बीएड वाले अभ्यर्थी हैं, जो डीएलएड वाले अभ्यर्थी हैं, आपको कौन सा कोड यूज़ करना है। अगर आप बीएड, आपका बीएड है तो आपको कौन सा कोड यूज़ करना है, अगर आपका डीएलएड है तो आपको कौन सा कोड यूज़ करना है, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो उसमें मैंने ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर बताई हुई हैं। वो जो वीडियो का लिंक है मैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूँगी, आप लोग जो है उसे देख लीजिएगा। देखने के बाद ही आप फॉर्म अप्लाई करिएगा, इससे आपको कोई गलती नहीं होगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपका name, date of birth, mother name, father name, gender, category, इसमें कोई मिस्टेक नहीं होना चाहिए। अगर इसमें मिस्टेक होगा तो फिर वो आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट पर शो करेगा। इससे आपको आगे किसी भी एग्जाम में, अगर आप एग्जाम तो दे लेंगे बट जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसमें आपको प्रॉब्लम उससे फेस करनी पड़ेगी। तो ctet में अगर कोई मिस्टेक होती है तो वो करेक्शन हो पाना पॉसिबल नहीं होता है। तो आप लोग फॉर्म को अच्छे से भरिएगा, कोई गलती मत करिएगा, क्योंकि अगर गलती हो जाती है तो फिर आप करेक्शन के लिए परेशान रहेंगे, उसमें आपका मन लगा रहेगा। तो ऐसा कुछ नहीं करना। पहले फॉर्म को अगर आप फिलअप कर रहे हैं तो एक से दो बार खुद से फिलअप कर रहे हैं तो चेक कर लीजिए, किसी साइबर कैफे से कर रहे हैं तब भी आप दो से तीन बार उसे चेक करिए, कहीं कोई स्पेलिंग में कोई मिस्टेक ना हो, किसी लेटर में मिस्टेक ना हो। तो ये सारी चीज़ें आपको सावधानी बरतनी है। आप और आपके फ़ोटो में कोई कहीं ब्लर ना हो, सिग्नेचर में ना हो, सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए।
क्योंकि फ़ोटो और सिग्नेचर में मिस्टेक होगा तो वो फिर सही नहीं हो पाता है। अगर जो करेक्शन का टाइम आएगा ना उसमें भी मुश्किल होता है। तो आप ये सारी चीज़ें ध्यान दीजिएगा और बहुत ध्यानपूर्वक जो है आप ये काम करिएगा। बाकी दोस्तों इससे रिलेटेड कोई जानकारी होगी तो इस चैनल से, Wisdom Master चैनल से आपको टाइम टाइम पर मिलती रहेगी। बने रहिएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.